नमस्कार, सलाम, NewsClick में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुल सरल। प्रधानमंत्री मोदी हमेशा कहते रहे हैं कि मैं अपनी सरकार की आलोचनाएं चाहता हूं क्योंकि इससे लोकतंत्र मजबूत होता है, लेकिन होता हमेशा इसके उलट है। जब भी कोई असहमति का स्वर उठता है उसे दबा दिया जाता है। जब भी इस देश के किसानों ने, मजदूरों ने, छात्रों ने अपनी कोई भी बात कहनी चाहिए, इस सरकार ने उन पर इतनी लाठियां बरसाई कि लोकतंत्र घायल हो जाता है, जख्मी हो जाता है। करनाल में 28 अगस्त को ही लाठीचार्ज और उसमें एक किसान की मौत के बाद अपना प्रतिरोध जताने का ऐलान करने वाले किसानों के करनाल पहुंचने से पहले ही करनाल समेत हरियाणा के 5 जिलों का इंटरनेट बंद कर दिया जाता है। फिर धारा 144 लगा दी जाती है। पुलिस फोर्स, अर्धसैनिक कंपनियां तैनात कर दी जाती हैं। इस पूरी व्यवस्था में जनता की बात सुनने की ना मंशा है, ना इच्छा है, ना तंत्र है। आज के डेली राउंडअप में हम खास तौर पर बात करेंगे करनाल महापंचायत की। लेकिन सबसे पहले जानते हैं आज की हेडलाइंस। हरियाणा के करनाल में किसान महापंचायत, 5 जिलों में इंटरनेट बंद। रेलवे के निजीकरण के खिलाफ रेल कर्मियों का बुधवार को राष्ट्रव्यापी प्रदर्शन। देश के सभी 68 रेलवे मंडलों के रेल कर्मियों के भाग लेने की उम्मीद। यूपी में डेंगू और वायरल बुखार से मर रहे हैं बच्चे। विपक्ष ने कहा सरकार कह रही है ऑल इज वेल। और क्या नागपुर में आ चुकी है कोरोना की तीसरी लहर? महाराष्ट्र सरकार के मंत्री नितिन राउत ने जताई चिंता। तो सबसे पहले बात करते हैं करनाल महापंचायत की। मुजफ्फरनगर के बाद आज करनाल किसानों की महापंचायत का गवाह बन रहा है। किसानों पर 28 अगस्त को हुए पुलिस के लाठीचार्ज के विरोध में करनाल की अनाज मंडी में देर शाम तक महापंचायत जारी थी। इस बीच प्रशासन ने किसान नेताओं से बातचीत की भी पेशकश की, जिस पर किसानों की ओर से एक 11 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल बनाया गया। इस प्रतिनिधिमंडल में राष्ट्रीय नेतृत्व से गुरनाम सिंह चढ़ूनी के अलावा राकेश टिकैत, योगेंद्र यादव, बलबीर सिंह राजेवाल और दर्शन पाल शामिल हुए हैं। किसानों के प्रदर्शन को देखते हुए हरियाणा सरकार ने काफी सख्ती की है और भारी पुलिस बल तैनात किया है। करनाल में हरियाणा पुलिस के साथ ही बड़ी संख्या में केंद्रीय बलों के कर्मी भी तैनात किए गए हैं। पंचायत स्थल नई अनाज मंडी में सुरक्षा बल की भारी तैनाती की गई। किसानों ने अनाज मंडी में एकत्रित होकर वहां से लघु सचिवालय का घेराव करने के लिए आगे बढ़ने का ऐलान किया था। महापंचायत के लिए इकट्ठा हुए किसानों ने आईजी, एसपी और डीसी का भी घेराव किया। इसके बाद अधिकारियों ने किसानों से बातचीत की पेशकश की। इससे पहले सरकार ने kisanandolan को दबाने के लिए सोमवार दोपहर से ही करनाल और करनाल के पास के 4 जिलों में इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी थीं।
हरियाणा भारतीय किसान यूनियन चढ़ूनी के प्रमुख गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने करनाल में लाठीचार्ज में घायल होने के बाद जान गंवाने वाले एक किसान के परिवार को 25 लाख रुपए मुआवजा और सरकारी नौकरी देने की मांग की है। अन्य घायल किसानों को भी दो दो लाख रुपए देने की मांग की गई है। दूसरी खबर की तरफ बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री मोदी की एक और खासियत है, उनका सबसे बड़ा आलोचक खुद कोई और नहीं बल्कि उनके खुद के ही पुराने बयान हैं, जो बयान मुख्यमंत्री के रूप में मोदी ने दिए उसके एकदम उलट काम प्रधानमंत्री बन के किए। साल 2014 के चुनाव प्रचार के दिनों में वे एक गीत गाया करते थे। गीत था, मैं देश नहीं बिकने दूंगा। अब जनता कह रही है, साहब कुछ तो छोड़ दीजिए। प्रधानमंत्री बनने के बाद मोदी ने कहा था, जो लोग रेलवे बेचने की बात कह रहे हैं वे अफवाह फैला रहे हैं। लेकिन जिस तरह के एक्शन उनकी सरकार ने लिए हैं उससे ऐसा लगता है कि प्रधानमंत्री ही अपनी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के खिलाफ अफवाह फैला रहे हैं। रेलवे रेलवे यूनियन शुरुआत में इस प्रोटेस्ट को एक चेतावनी की तरह पेश करना चाहती है, इसलिए 8 सितंबर की को चेतावनी दिवस की तरह मनाया जाएगा। देश भर में आयोजित किए जा रहे इस प्रोग्राम में देश के सभी अड़सठ रेलवे मंडलों के कर्मचारी शामिल होने जा रहे हैं। अगर इसके बाद भी सरकार अपना फैसला वापस नहीं लेती है तो रेलवे यूनियन का कहना है कि इसके खिलाफ लगातार प्रदर्शन किया जाएगा। अगली खबर उत्तर प्रदेश से, जहां डेंगू और वायरल बुखार छोटे-छोटे बच्चों की जान ले रहा है। मथुरा, वाराणसी समेत फिरोजाबाद और लखनऊ में डेंगू दर्जनों मासूमों की जान लील चुका है, लेकिन सरकार गायब है। अस्पतालों में जगह नहीं बची, लेकिन प्रदेश के मुख्यमंत्री बयान दे रहे हैं कि इस बार भी दीपावली पर अयोध्या में भव्य दीपोत्सव होगा। वे जन्माष्टमी के दिन मथुरा आए तो बोलते हैं, क्या इससे पहले नेता आपके त्योहारों में शामिल होते थे? मतलब मुख्यमंत्री का पूरा ध्यान दीपोत्सव और त्योहारों पर है। दूसरी तरफ यूपी में क्या बच्चे, क्या बूढ़े, क्या जवान सब इलाज के अभाव में दम तोड़ देते हैं। ये हालात तब है जबकि राज्य में कोरोना का कहर फिलहाल सरकारी तौर पर नहीं है। बिना कोरोना के पीक के ही डेंगू पर काबू न कर पाना शर्म की बात है, बेहद शर्म की बात। डेंगू से मरते बच्चों के हालात पर पूरे विपक्ष ने सवाल खड़े किए हैं। पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने कहा है कि प्रदेश में डेंगू और वायरल बुखार से हाहाकार मचा हुआ है। अस्पतालों में भारी भीड़ है। समय से समुचित इलाज न मिलने से बच्चों की मौतें हो रही हैं। सत्तारूढ़ bjp सरकार और मुख्यमंत्री इसके बावजूद ऑल इज वेल यानी सब ठीक है का झूठा दावा कर रहे हैं। ध्वस्त स्वास्थ्य सेवाओं की ओर bjp सरकार का ध्यान नहीं है। खैर, गनीमत यही समझिए कि अभी तक भाजपा के किसी मंत्री ने यह बयान नहीं दिया है कि बच्चे तो इस मौसम में मरते ही हैं। अब बात करते हैं कोरोना महामारी की। कोरोना को लेकर एक गंभीर और चिंतनीय खबर नागपुर से है।
महाराष्ट्र सरकार के मंत्री नितिन राउत ने बड़ा बयान देते हुए बताया है कि नागपुर में कोरोना की तीसरी लहर आ चुकी है, जिसे लेकर सरकार जल्द ही बड़े फैसले लेते हुए कुछ प्रतिबंध लगा सकती है। अधिकारियों के साथ एक समीक्षा बैठक के बाद मंत्री राउत ने कहा कि शहर में तीसरी लहर अपने पैर जमा चुकी है, क्योंकि दो दिनों में दोहरे अंक में संक्रमण के मामले देखे गए हैं। महाराष्ट्र पहले से ही कोरोना से सबसे अधिक पीड़ित राज्य है। अभी भी केरल और महाराष्ट्र में ही कोरोना के कारण सबसे अधिक मौतें हो रही हैं। ऐसे में तीसरी लहर की दस्तक देना पूरे देश के लिए चिंता की बात है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी ताजा आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के इकतीस हज़ार दो सौ बाईस नए मामले दर्ज किए गए हैं। वहीं 290 मरीजों की मौत हुई है। इस तरह देश में कुल संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ तीस लाख अट्ठावन हजार आठ सौ तैंतालीस पहुंच गई है, जिनमें से अब तक चार लाख इकतालीस हजार बयालीस लोगों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक उनहत्तर करोड़ नब्बे लाख बासठ हजार सात सौ छिहत्तर डोज दी जा चुकी हैं, जिनमें से एक करोड़ तेरह लाख तिरपन हजार पाँच सौ इकहत्तर वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई हैं। और आखिर में चलते चलते आज का कार्टून, जी हाँ, इरफान का कार्टून। जनता को रोजी रोटी देने में हमारी नाकाम, हाँ, देने में नाकाम हमारी सरकारें, हमारे जनप्रतिनिधि जनता को पूजा नमाज में ही उलझाए रखना चाहते हैं। शायद यही वजह है कि झारखंड के बाद अब उत्तर प्रदेश और बिहार में भी विधानसभा में इबादत को लेकर विवाद बढ़ने या बढ़ाए जाने की संभावना है। कोई विधानसभा परिसर में नमाज के लिए जगह मांग रहा है, कोई पूजा पाठ के लिए, लेकिन कोई भी जनता की परेशानी की तरफ नहीं देख रहा कि कैसे बेरोजगारी बढ़ती जा रही है और महंगाई अपने चरम पर है। तो आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप आ सकते हैं हमारी हिंदी वेबसाइट पर। आप हमें ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर सकते हैं और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। शुक्रिया।